हेलो गाइस कैसे आप सब लोग तो अपने मेरा पुराना वीडियो देखा था जो मैंने लास्ट वीडियो डाली थी रिगार्डिंग एक्सपल्स फोर वाल्व जो नहीं बाइक आ रही है उसका हेड हम क्या पुरानी बाइक में लगा सकते हैं तो इसका ये नेक्स्ट पार्ट है कि हमें क्या-क्या मतलब प्रॉब्लम्स आएंगी और क्या-के चेंजिस होए हैं बाइक में एक्चुली ऑन पेपर उस टाइम तो ह हें उन्होंने क्या हैं पहला तो क्रेंक्साफ्ट थोड़ा चेंज किया है उन्होंने और उसकी वज़र से क्रेंगेस में वी थोड़ा चेंज आया है तो यह दोनों चीज suiv कर गह और gears, gears में भी बदलाव किया है, gears जो है, ratio जो है, close कर दिये हैं, पहले के comparison में, पहले काफी tall आते थे, मतलब जो gap था, बहुत ही uneven था, first से second पे जाओगे तो, बहुत ज़्यदा RPM ड्रॉप हो जाते थे, उसके बाद वाले gears जो है, बहुत close थे, तो वो उन्होंने fix किया है, उस के अलावा, जो, camshaft का gear है, वो भी change हुआ है, अपना, जो timing change इस पर लगती है, timing change सेम है, और timing change की guide भी change की हुई है, इसके अलावा, हमारा, जो, tensioner है, tensioner हो भी change किया है, क्योंकि, मैंने चीज़ देखी है, कि इसमें sound आती है, tensioner मतलब नए आप लगा दोगे, उसके बाद भी कुछ किलोमेटर से बाद sound आने लगती है, में इस वज़े से उन्होंने changes किया होंगे, और crankcase cover तो change हुआ ही हुआ है, क्योंकि oil cooler पहले, दोनों pipes यहां से गुजरती थी, और इस बार जो है, खाली single pipe यहां पर है, मतलब आप का, पलसर में आता है, सेट अप मैसा ही कर रखा है, पलसर में देखा होगा, यहां पर direct oil कोल हो के जाता है, तो same चीज उन्होंने भी की है, और एक थोड़ा सा मुझे बड़ा बदलाव लगा, वो है कि, air suction valve उन्होंने remove कर दिया है, ASV मोलता है जिसको, secondary injection भी कह सकते हो, जैस इसे क्या होता कि, pollution कम करने के लिए होती है, directly, cool air डाली जाती है, exhaust में, तो यह हटा दिया है, इस बार इन्होंने, और, क्या change नहीं हो, आप इसकी बात करते हैं, piston block सेम है, head gasket जो इसकी है, piston block की, वो भी सेम है, इसका मतलब, हम चेंज कर सकते हैं, normally, मतलब, fit हो जाएगा, bolt व साइज में भी थोड़ा चेंज हुआ है, जो आपको रबट देख रहे हो, intake साइज थोड़ा बदल गया है, इसका 2019 जो मॉडल था, उससे डिफरेंस है, इसमें, जो नया नो निकाला है, और exhaust का भी मुझे लगा कि, थोड़ा सा मतलब, यह एंगल जो है, इधर को कर दिया है बेंड हो गया है, तो बाकी सब सेम है, और जो हमारी gasket है, मतलब crankcase वाली, वो भी सेम है, तो इसका मतलब है कि हम crankcase cover जो है, लगा सकते हैं अपनी, अपनी इस पुरानी bike में, नई वाली का, इसका मतलब यह भी है कि, अगर हम cover लगा सकते हैं, तो oil galleries भी सेम है, क्योंकि मैंने फोटोस जो देखी थी, उसमें देखा कि सब जो उसका oil filtering वाला सिस्टम है, वो भी सेम है, oil galleries में भी कोई खास बदलाव नहीं लगा में, सेम है पुरा, तो हम यह cover भी लगा सकते हैं, oil cooler लग जाएगा हमारा, और जो clutch है, clutch plates वो भी सेम है, clutch spring भी सेम है, clutch का जो gear रहता है, ब overall gearing को उन्होंने maintain करने के लिए, उसमें teeths वगेरा change किये है, उससे हमें कोई फरक नहीं पड़ेगा, बट हमारी major अभी problem आएगी, हैड का जो size हो गया है, increase, अभी इतना है तो उसका थोड़ा ज्यादा बढ़ गया है, उससे problem कियाएगी, कि clearance का issue आएगा, देखो यह तो extreme ह मैं Xpulse की बाद नहीं कर रहा हूँ, अभी तो extreme की बाद कर रहा हूँ, extreme में क्या है कि उपर बहुत कम है, मतलब clearance देखो गए तो, अगर आपको दिख रहा होगा, वीडियो में तो, but Xpulse में काफी जादा रहता है, क्योंकि chasis उसकी अलग है, off-roading के हिसाब से उन्होंने बन दूसरा यही problem है कि intake, जो मैंने बताया, रबड, intake के बूट है, इसका size change हुआ है, तो क्योंकि हमारा ही carburetor setup है, तो इसमें problem आ सकती है, हमें थोड़ा सा customize करना पड़ सकता है, अगर फिट नहीं हुआ तो, दूसरा problem आएगा, exhaust का angle थोड़ा सा change हुआ है, तो हमारी pipe को हमें पड़ा सा bend हो गए रहा, modify करनी पड़ जाएगी, और head का तो size बड़ाई है, और head को क्या किया है, head का weight भी बढ़ गया है, इस वज़े से नहोंने head को यहां पर extra support दे रखाया है, इस जगह पर, chasis से एक rod आती यहां पर, और उसमें दो बोल्ट लगे है, same pulsar की दर किया है, puls क्योंकि, part ordering system है, उसके बारे में, थोड़ा सा मतलब सही नहीं है, बजाज में क्या होता है, कि आप जाते हो, और आप किसी भी part को बोलोगे, तो part आपको मिल जाएगा, easily, but hero मैसा नहीं है, आपको जिस bike का part लेना है, उसकी मतलब, entry करवानी पड़ती है, पूरी, और bike आपक किसी के बास, X-Pulse 4 wall मैंने देखी नहीं है, नाहीं अभी agency में आई है, तो थोड़ा समय लग जाएगा, इस project को करने में, तो ये थोड़े major changes थे, बाकी, एक बार जब head लग जाएगा, हमारा तो, fueling वगरा का, बाद में हम discuss करेंगे, next, upcoming videos में, तो, थोड़ा समय लगेगा, आप बताईए, comment section में, आपको क्या मतलब लगता है कि, possible है कि नहीं है, और क्या मुझे problem और आ सकती है, इसके इलावा, तो, ठीक है, अब next video में हम बात करते हैं, आगे, पहले एक बार हम पर launch हो जाए, properly, bike, मेरे local area में, तो, इसके बाद discuss करेंगे, तो, यही था एक छोटा स follow-up video, तो, मिलते हैं हमारी next video में,